अब तक हमारे सेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए अभी हावाज है हम आपके लिए लेकर है टक्स वाला ब्लाउस तो यह कुछ इस तरह से दिख रहा है इसकी कटिंग कर देंगे तो आप देख सकते मैं सबसे पहले पीछे की डोरी के लिए निकल देती हूँ तो पीछे से कपड़ा कम पड़ेकर तो छिंदा नहीं रहती है डोरी के लिए पहले निकल देना है तो यह मैंने चार भागों में ब्लाउस की बाजू के लिए चार भाग कर दिए तो मैं इसका ब्लाउस की बाजू के नाप ले लेंगे तो हमारा नाप आप देख सकते हो ग है यह हो गई हमारी बाजु अभी उपर से आदा इंच जितना कटिंग करना है अभी हमें पीच्छे का भाग निकलना है तो उसके लिए उसकी लंबही हमारी 15 ले लिये हमने यहां पर हमें शाड़ापाल्स लेना है यहां पर हमें शाड़े चह और साइट की हमें हमारे साथी 32 इंच से तो 8 ले लिया यहां पर 28 से तो 7 इंच 1 इंच 20 में टक्स बढ़ने के लिए तो यह 8 इंच नीचे भी हो गया कमर में भी तो अभी 1.5 इंच और बढ़ाएंगे तो यह आप देख सकते हो मैंने 1.5 इंच जितना कपड़ा साइट में बढ़ा दिया नाप से यह ह हमें पीछे का भागना अपना है तो इस तरह से पीछे का भागना भी हमने डबल फोल्ड कर दिया है और आप देख सकते हैं आगे की साइट गले की साइट हमने 1.5 इंच ज्यादा रखा है और नीचे की साइट भी हमें आदा इंच ज्यादा रखा है यह देख सकते हैं यह नीचे की तरफ अभी इसमें से हमने योग निकलना है तो आप देख सकते हम योग कैसे निकल रहे तो चार इंज पर हमने निच्छान कर दिया या पर तीन इस तरह से हमें गोलाई ले ले लेनी है तो यह हमारा हुईयोग भी निकल गया अभी हमें टक्स बढने तो गल्ली का लगाई कर देंगे नाप तो हमारा 3 इंच पर गला बनार नाहीं तो यह स्तरह से गोला दे देंगे और नीचे की तरफ 6 इंच पर बन रहा है तो इस तरह से हमें गले को गोला में कटिंग कर देना है हापी हमें कपड़े को अलग कर देना है बीच में से तो यह हमारे कपड़ा अलग हो गया है और अभी हम पीछे का गला निकाल रहे तो पीछे का गला हमने ब्लाउस के अंदर से निकाला है तो इस तरह से हमें मटके गली के तरफ निसन लगा के अभी मटके ताइप कटिंग करना है तो यह हो गया हमारा पीछे का गला भी कटिंग करके आप देख सकते मर्ण के जैसे हो गया है अभी हमें टक्स बनने तो साड़े तीन पे इस तरह से और ऊपर की साइट साड़े-पाच पर हमें निसान लगाना है क्यूंकि पट्टी हम इसमें से ही फोल्ड कर ऐसलिए आप दूसरी पट्टी डालोगे तो 1.5 पे निशान लगाना और उपर की side 1.5 इंश पे और यहां पर आपको बिच्जों बिच्ज मार्किंग कर रहे हूं यहां पर हमें एक इंस पर इस साइड भी हमें एक इंस ऊ Rag she रही है तो यह होगी हमारा मारकिंग करके अभी हमें दूसरे कपड़ा उसके उपर रखके स्टेप करना है तो इसके उपर निसान आ जाएंगे तो आप देख सकते हैं आपको नहीं देख रहे होगा लेकि निसान आ गए और अभी हमें इसी से गले की पटी निकला था उसी से हमें बटन और काज पटी करने हैं और ये तिर्चे पटी हम गले पटी के लिए कटिंग कर तो यह आप देख सकते हो यह हो गई हमाने हमारे गला पटी ओ कम आख हुआ हमें माजू की पटे यूज करना है तो हमने पहले उसमें से थूरी सी छेलाई लगा है आप देख सकते हो इस तरह से फिर हमें एक इंच पे सिलाई लगानी है एक इंच कपड़ा रखके पट्टी के लिए यह आप देख सकते हैं मैंने एक इंच जितना कपड़ा रखा है और पट्टी की मैं सिलाई कर रही हूँ तो यह हमारी हाथ की हो गई है सिलाई पट्टी की इस तरह से अब को इस तरह से पट्टी क फिर हम एक इंच जितनी योग की भी पटी फोल्ड करेंगे, यह एक इंच जितनी योग की भी पटी फोल्ड हो चुकी है, आपको वीडियो में कुछ समझना आए तो आप हमें कॉमेंट करके जरू बता सकते, यह हमें क्रॉसिंग पटी कटिंग की ती कले के लिए उसको हम इस तहरा से जोइंट कर देंगे अभी हमें टक्स को भनने हैं तो जहापे हमने निसान लगा है वास से हमें सिलाई करनी है नीचे से थोड़ा आदा इंच जितना लेना है उपर से एकदम कम करना है इस तरह से हमें सिलाई करनी है आप देख सकते हो मैं किस तरह से कर रही हूँ नीचे से थोड़ा ज्यादा ले रही हूँ और उपर से ज्यादा नहीं लेना है एक सवा इंच जीतना लेना है बहुत कम लेना है खूना इंच जीतना इस तरह से सिलाई करनी है यह देख सकते कितनी बारिक सिलाई मैंने किये ज़्यादा नहीं कपड़ा पकड़ा है इसी तरह सभी टक्स को भर देने है यह टक्स वाला बलाउस बहुत ही इजी सिलाई हो जाता है और इसमे ज़्यादा समय भी नहीं लगता है आपने अभी तक हमार सेनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए और ना कुछ समझा आए तो कॉमेंट करके जरूर बताए और हमारा वीडियो कैसा लगा आपको यह भी कॉमेंट में जरूर बताए इस तरह से सारे टक्स बर अभी हमें पीछे के पाग में टक्स बर लेंए तो हमने निसान लगा रहata वहाँ SI हमें इस तरह से आदाई इंस नीच्छे से और उपर से भारीक-भारी करके सील twee ले लेनी है तो यह हो गया हमार पीछे का भी टक्स बर लेके एक और यह दूसरा भाःत है हम इस तरह से दोनों टक्स भरके हो गए हमारे अभी हम बटन और काज पटी को सीलाई कर रहें एक साइट से तो इतनी सी एक चौते हमें सीलाई करनी है और इसकी पटी भी हमें इसी में से फोल्ड कर देंगे तो हमें पीछे के भाग में मैंने इसी कपड़े में से फोल्ड कर दिये पटी दूसरी नहीं लगाई आप देख सकते हो यह हो गए अभी हम इसमें योग लगा देते है आगे के भाग में तो योग हमें इस तरह से लगाना है जो मोर्टी साइट है, वो मतलब आगे की साइट लगाना है, बटन पती के साइट जो पिछे से पतला आए, कटिंग क्या हुआ, वो पिछे की साइट में लगाना है टो इस तरह से हमारे योग लगत कर हो गए, रेडी इसके उपर हमें डफ सिलाई माननी है तो इस तरह से हमें डफ सिलाई माननी है तो देख सकते हैं आप हमारी डफ सिलाई भी हो गई है मारके और यह देखने में कितना एकदम पर्फेक्ट लग रहा है अभी हम इसमें बटम पटी लगा देंगे तो अभी काजबटी लग रही है तो इस तरह से हमें काजबटी लगानी है काजबटी राइट हैंड में लगती है और बटम पटी राइट हैंड में लगती है तो इस तरह से फिर कपड़े को सीधा करके उसके उपर डफ सिलाई ले लेनी है पट्टी के उपर इस तरह से अभी इसके उपर उसको अंदर की तरब करके फिर उसके उपर सिलाई लेनी है अब देख सकते हैं मैंने अंदर की तरब कर दिया है और इस तरह से हमने सिलाई ले लि lmost doný यहां तक हमने सीलाई ले लेनी है अभी हमें काजबटि लगाने है तो कपड़े को उल्टा रखना है admit में लगानी है तो इस तरह से आप देख सकते हैं मेरा उपर का कपड़ा सीधा है टक्स परे हुए उपर है और पट्टी नीचे की तरफ से लग रही है काज पट्टी में सीधी तरफ लगाना है और बटन पट्टी उल्टी साइट में लगाना है तो उल्टी साइट में यह सीधे बाग में अभी शिला ही हो रही है अभी हमें यहांसे एक्स्ट्रा कपडे को निकल देना है इस तरह से तो यह देख सकते हो हुआ हमने एक्स्ट्रा कपडे को निकल दिया है अभी हमें जॉइट कर देना है तो आप देख सकते हैं हमारे चारो भागे एक जैसे है अभी हमें सीलाई ले लेनी है तो इस तरह से हम सीलाई लेंगे पहले सीधे कपड़े में सीलाई लेनी है फिर उल्टा करना है उससे फिनिसिंग अच्छे आती और धागा भी नहीं नहीं किलेगा गले में से यह इस तरह से सीलाई हो रही है अभी हमने उल्टा कपड़े को करती है और अंदर की तरफ सीलाई ले रहे है तो आपको देख सकते हो कि ओपर सीलाई के धागे नहीं दिख रहे है बिल्कुल क्योंकि अंदर भी सीलाई हो चुकी और बार भी हो रही है तो एकदब इसकी फिनिसिंग बहुत अच्छे आ रही है अभी एक्ष्ट्रा कपड़ा बाजू के साइटे वो मिकाल लेना है और हमें बाजू को लगाना है हाथ को तो इस तरह से हमने जो छोटा कटिंग किया हुआ भाग है ब्लाउस में हमने पठी कटिंग किया था वो बाजू आगे की साइट लगेगी और बिना कटिंग किया हुआ पीछे की साइट लगेगा इस तरह से हमारी बाजू लगकर हो चुकी है रेडी दूसरी बाजू भी हमें इसी तरह से लगाना है जो मोटा बाग बीना कटिंग किया हुआ बाग आगे की तरफ लगाना है और कटिंग किया हुआ बाग आगे की तरफ लगाना है यह इस तरह से हो गया है रेडी हमारा अभी हमें इसकी साइट की सीलाई लेनी है तो दोनों भाग को जोडने के लिए तो इस तरह से हमें लेनी है पहले सीधे भाग में हमें सीलाई लेनी है जैसे हमने कंदे पे लिया था उसी तरह से सीधे भाग में लेनी है यह आप देख सकते हैं यहाँ हमारी सीलाई नहीं है कपड़े को उल्टा करेंगे दूसरे भग में भी हम पहले सीलाई ले लेंगे इस तरह से फिर कपड़े को बटेंगे अब इस सीधा कर देंगे इस तरह से आप देख सकते हो मैंने कपड़े को सीधा किया फिर इसके सीलाई ले रहे है इस तरह से हमें सीलाई लेनी है यह हो गई हमारी सीलाई और दूसरे भाग में भी हम ले लेंगे तो आप देख सकते हूं यहां पर हमारा धागा बिलकुल नहीं दीख रहा है क्योंकि हमने पहले सीधे भाग में सीलाई ली थी फिर उल्टा लिया था तो यहां से हमारी प्रेसिंग आती है इससे अभी हमें गले पटी के लिए गला पटी ले लिए हमने तो पहले से हमने बना के रेडी रखी थी तो इस तरह से हमें गले पटी को जॉइंट करना है इस तरह से प्रेसिंट करना है इस तरह से हो गई फिर हमारी कटिंग सब जगा पर हमें कट मानने पूरी पटी में कट मानने चोटे-चोटे सिलाई नहीं कटनी चीए सिलाई के अंदर अंदर कट मानने है जापे आपने सिलाई ली फिर इसको सिलाई के उपर उसको थोड़ा सा फोल्ड करना है सिलाई के उपर ज्यादा नहीं थोड़ा फोल्ड करना है जिससे वो सिलाई की हुई ढख जाए सिलाई तो यह हमारा फोल करते जाना है और सिलाई लेते जाना है जिससे हमारी कलाइपटी की फिनिसिंग बहुत अच्छी आती है और बिल्कुल कपड़ा अंदर की तरफ नहीं दीखते है आप देख सकते हैं बिल्कुल नहीं दीख रहा हमारा एकदम फिनिसिंग के साथ पटी हो रही है यह त्रेडी यह पाइपिंग बहुत अच्छी दिखती है § अभि 4 ऐचपी में एक करमे को हैं तो आप कर फिद दोरी लगाशे की तरह तो इस तरह से में डोरी लगाते की आप अप Christmasy तो तीन इंच पे डोरी लगानी है मेजर टैप से नाप होगे तो नहीं तो हाथ से हम तो डायरेक्ट ही कर देते हैं इस तरह से डोरी लगके रेडी हो जाएगी इस नाप ही हाथ ह?, जीतना नाप को इस की डबल करके कपड़े को फिर आपको फिटिंग लेनी होती है तो इस तरह से ремहारा लाप है तो हम ऐसको फोल्ड कर देंगे और दोनो बाचू निसन लगारा देंगे यह हमारा दोनों बाजू निसन लग गए हैं और बाजू से बाजू नप लेनी है यहाँ पर भी निसन लगा दिया है यहाँ पर हमने लगा दिया निसान अभी डाइरेक्ट हमें सीलाई कर देनी है तो इस तरह से हमें सीलाई करनी है आप साव तो बगल में भी नाप सकते हैं और नहीं नाप होगे तो भी डाइरेक्ट सीलाई लोगे तो आपका बराबर आएगा अभी दोनों साइट हम सिलाई ले लेंगे नाप से फिर हमें अंदर के साइट दो से तीन सिलाई ले लेनी है किसी को लूज टाइट होगा तो वो खोल सकेंगे इसके लिए अंदर हमें दो तीन सिलाई लेनी होती है आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो सस्क्राइब और सेर जरूर कीजिए और हमें कॉमेंट में जरूर बताया आपको हमारा वीडियो कैसा लगा नेक्स्ट वीडियो के लिए